नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh की स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। Congress जितनी पुरानी राजनीतिक पार्टी है, उतनी ही पुरानी सनातन विरोधी संगठन। मुस्लिम परस्त राजनीति इनकी ताकत रही है, लेकिन हैरानी तो तब होती है जब हिंदू बहुल राष्ट्र में ऐसी पार्टियां लगातार जीतकर सत्ता पर काबिज होती हैं। देश के संसाधनों पर सबसे पहला हक मुसलमानों का है। इस तरह के बयान Congress की विचारधारा को प्रदर्शित करती है। इतना ही नहीं, सनातन का अपमान, देवी देवताओं पर अभद्र टिप्पणी आदि Congress की राजनीति का हिस्सा रही है। भगवान राम को लेकर Congress की घृणा किसी से छिपी नहीं है। आजादी के बाद जब तक Congress का शासन रहा, अयोध्या मामले का निपटारा नहीं हो पाया। जब राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई, तब Congress नेताओं ने इसका न्योता भी ठुकरा दिया। लेकिन अब जब देश में LOK SABHA का चुनाव है, Congress एक बार फिर हिंदुओं को बांटने का काम कर रही है। Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष MALLIKARJUN KHARGE अब राम और शिव के बीच कटुता की कल्पना कर रहे हैं। हिंदू शास्त्रों से अनभिज्ञ ये नेता लगातार अपनी अनर्गल बयानबाजी के कारण कुख्यात हैं और लगातार समाज में भेदभाव फैलाने का काम कर रहे हैं। Congress नेता Kharge ने उगला जहर, भगवान राम और शिव पर की टिप्पणी, सनातन का किया अपमान, खुद को बताया भगवान शिव। असल में Mallikarjun Kharge Chhattisgarh के Janjgir-Champa में मंगलवार यानी कि 30 अप्रैल 2024 को एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे। वहां से Congress पार्टी ने डॉक्टर Shivakumar Dahariya को प्रत्याशी बनाया है। उनका मुकाबला भाजपा के कमलेश जांगड़े से है। 2019 के LOK SABHA चुनाव में Chhattisgarh की 11 में से 9 सीटें भाजपा ने जीती थी, जबकि 2 पर Congress का कब्जा रहा था। Janjgir-Champa Lok Sabha क्षेत्र पर पिछले 20 वर्षों यानी कि 4 चुनावों से भाजपा का ही कब्जा रहा है, जबकि उसने 3 बार उम्मीदवार बदले हैं। यहां तक कि MALLIKARjun KHARGE जनसभा करने तो गए, लेकिन उन्हें अपने ही उम्मीदवार का नाम तक पता नहीं था। उन्होंने 2 बार अपने उम्मीदवार से उनका नाम पूछा, तब जाकर वो उनका नाम पूरा ले पाए। Kharge ने कहा, इनका भी नाम शिव है, ये बराबर में राम का मुकाबला कर सकते हैं क्योंकि ये शिव हैं, मेरा नाम भी मल्लिकार्जुन है, यानी कि मैं भी शिव हूं। इस दौरान उन्होंने ध्यान दिलाया कि आंध्र प्रदेश के श्रीशैलम के मल्लिकार्जुन नाम से एक ज्योतिर्लिंग भी है। हालांकि इस दौरान MALLIKARjun Kharge भूल गए कि राम और शिव का मुकाबला कराने की बात कहकर उन्होंने हिंदू समाज की भावनाओं को ठेस पहुंचाया है। वो हिंदू समाज जिसने कभी राम और शिव को अलग-अलग करके नहीं देखा। तमिलनाडु में स्थित रामेश्वर ज्योतिर्लिंग के भी दो अर्थ हैं, पहले राम जिसके ईश्वर हैं और दूसरा राम के जो ईश्वर हैं। जो राम और शिव में भेद करके देखते हैं उन्हें अविवेकी कहा जाता है। ये हिंदुओं को बांटने की नई नीति है।
सनातन विरोधी है इंडिया गठबंधन। इस दौरान हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि अगर इंडी गठबंधन का कोई भी नेता हिंदू धर्म की बात करता है तो इसके पीछे उसकी कोई ना कोई साजिश रहती है। कभी ये दलितों को हिंदुओं से अलग बताते हैं, कभी ये कहते हैं कि लोग मंदिरों में लड़कियां छेड़ने के लिए जाते हैं। और तो और डीएमके नेता उदयनिधि स्टालिन तो सनातन धर्म को डेंगू मलेरिया बताकर इसे खत्म करने की बात तक कर चुके हैं। चुनाव आते ही ये खुद को हिंदू हितैषी बताने लगते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी अपनी चुनावी रैलियों में सनातन विरोधी इंडी गठबंधन पर इन्हीं कारणों से लगातार हमला बोल रहे हैं। उनकी सरकार ने काशी और उज्जैन में कॉरिडोर बनवाया है, कामाख्या कॉरिडोर भी बन चुका है, तीर्थस्थलों का विकास हो रहा है, अयोध्या धार्मिक पर्यटन का हब बन चुका है, इससे विकास हो रहा है। विकास भी विरासत भी नारे के उलट विपक्षी दल केवल अपना उल्लू सीधा करने में लगे हैं। तभी ये राम और शिव को आपस में लड़ते हुए दिखाना चाहते हैं और कहीं ना कहीं इन्हीं सब कारणों की वजह से कांग्रेस मौजूदा राजनीति में विलुप्त होती जा रही है। चलिए बात करते हैं कांग्रेस के कुछ ऐसे ही लचर रवैये की जिसने कांग्रेस की नैया डुबोने का काम किया है। नेता के रूप में विफल रहे राहुल गांधी। सोनिया गांधी ने कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद राहुल गांधी को देकर उन्हें नेता के रूप में स्थापित करने का प्रयास जरूर किया था, लेकिन राहुल गांधी पूरे चुनाव में आम जनता के साथ प्रत्यक्ष संबंध स्थापित करने में विफल रहे थे। यहां तक कि चुनावी रैलियों में भी वो लोगों को यह बताने में असफल रहे कि वे देश को एक मजबूत सरकार देने में सक्षम हैं। जबकि भाजपा की ओर से चुनावी जंग की कमान संभाल रहे नरेंद्र मोदी ने देश की जनता तक यह संदेश देने में कामयाबी हासिल की कि वे मजबूत इरादों वाले हैं और देश उनके हाथों में सुरक्षित है। कांग्रेस की हार के पीछे एक बड़ी वजह यह भी रही है कि वह मुद्दे तलाशती रही ताकि वह नरेंद्र मोदी को घेर सके। पार्टी ने एक के बाद एक मुद्दे को जनता के सामने लाने की कोशिश की, मसलन पहले नोटबंदी, फिर जीएसटी और फिर राफेल में हेराफेरी का मामला। कांग्रेस ने किसानों और बेरोजगारी का सवाल भी उठाया, लेकिन नरेंद्र मोदी और अमित शाह की जोड़ी ने उनके सभी मुद्दे को हवा में उड़ा दिया। हालत यह हो गई कि जब राहुल गांधी न्याय के तहत लोगों को प्रतिवर्ष सत्तर हजार रुपए देने की बात कही, तब भी लोगों ने इसे जुमला ही समझा। ठीक वैसे ही जैसे 2014 में नरेंद्र मोदी ने सभी के खाते में 15-15 लाख देने का वादा किया था और बाद में अमित शाह ने इसे राजनीतिक जुमला करार दिया था। दरअसल कांग्रेस की त्रासदी यह रही है कि वह नरेंद्र मोदी से आगे कभी निकल ही नहीं सकी। कांग्रेस नेता हर समय इस फिराक में रहे कि मोदी कोई गलती करे और वे जनता के समक्ष रखा जाए, लेकिन तमाम प्रयासों के बावजूद कांग्रेसी नेता नरेंद्र मोदी के पीछे पीछे हांफते ही रहे।
ऊंची जातियों का भाजपा से लगाव। Congress की हार की एक बड़ी वजह यह भी रही कि जातिगत खांचों में वह अब फिट नहीं बैठ रही है। दलित, आदिवासी और ओबीसी आदि जातियों के बीच उसकी पैठ पहले से ही न्यून है। ऊंची जातियों में भी उसका प्रभाव जाता रहा है। हालत यह ही हो गई है कि ऊंची जातियों के लोगों ने अब पूरी तरह से भाजपा को अपनी पार्टी मान ली है। उदार हिंदू बनना पड़ा महंगा। विधानसभा चुनावों के दौरान राहुल गांधी ने स्वयं को हिंदू साबित करने की पुरजोर कोशिश की। भाजपा के हिंदूवादी एजेंडे का मुकाबला करने के लिए राहुल गांधी ने अपना जनेऊ तक दिखाया, लेकिन वे कामयाब ना हो सके। दरअसल हिंदू होने का प्रमाण देते समय राहुल यह भूल गए कि Congress की छवि धर्मनिरपेक्ष दल की है जो जवाहरलाल नेहरू ने बनाई थी। हिंदू होने का प्रमाण देने के बजाय यदि उन्होंने यह बताया होता कि Congress धर्मनिरपेक्षता में यकीन रखती है और भाजपा मुद्दों से दूर भगा रही है, तो शायद तस्वीर कुछ और ही होती। जनेऊधारी राहुल की छवि से Congress की छवि को नुकसान पहुंचा। इतना ही नहीं, नोटबंदी, जीएसटी जैसे सबसे अहम और आम जनता से जुड़े मुद्दे को Congress जनता तक ले जाने में असफल रही। इसकी तुलना में बीजेपी ने इसे ही अपने पक्ष में कर लिया। कुल मिलाकर Congress की हार की बड़ी वजह मुद्दों को लेकर टाइमिंग, खराब मैनेजमेंट और सही समय पर चेहरा ना पेश कर पाना रहा। सबसे बड़े कारणों में से एक कारण यह भी है कि Congress का नेतृत्व कमजोर दिखने लगा है। हालांकि भारत जोड़ो यात्रा से राहुल गांधी को एक मास लीडर के तौर पर स्थापित करने की कोशिश की गई। वह यात्रा जहां-जहां गुजरी वहां-वहां लोग जुड़ते भी दिखे, मगर जब तक भीड़ वोटों में तब्दील ना हो तब तक किसी भी नेता का जन नेता बन पाना मुश्किल है। Congress के भीतरी संगठनों में ही अपने नेतृत्व के प्रति विश्वास की कमी नजर आती है, जिसका लाभ सीधे तौर पर भाजपा को मिलता है। जमीनी स्तर पर Congress का संगठन काफी कमजोर नजर आता है। एक समय था जब Congress सेवा दल, महिला Congress सर्वोदय, यूथ Congress जैसे संगठन पार्टी के लिए खूब काम करते थे। उनका संपर्क सीधा लोगों से था और सरकार की नीतियों और योजनाओं को आम लोगों तक पहुंचाना सरल हो जाता था। परंतु पिछले काफी समय से ये सभी संगठन सुस्त नजर आती है। राज्य में सरकार होने के बावजूद वोटरों तक बात ना पहुंचा पाना यही बताता है। इस बार मध्य प्रदेश और राजस्थान में Congress के अंदर ही बड़ी गुटबाजी देखने को मिली थी। राजस्थान में अशोक गहलोत और सचिन पायलट के गुटों में तकरार पहले दिन से ही उजागर थी। पूरे पांच सालों तक Congress का शीर्ष नेतृत्व इसी गड़बड़ी को ठीक करने में जुटा रहा। मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया के भाजपा में जाने के बाद कई छोटे नेताओं ने भी बीजेपी का दामन थाम लिया। तब से वह खाली जगह भरी नहीं गई है। मोदी को लेकर उल्टे पुल्टे बयान। Congress के नेताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टारगेट करने की विफल कोशिश की। हर बार भाषाई सीमा लांघी गई और भाजपा ने इसे अपने पक्ष में मोड़ने में कामयाबी हासिल की।
Congress नेता Mallikarjun Kharge ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर विवादित बयान दिया था। Congress अध्यक्ष ने कहा था कि मोदी जी झूठों के सरदार बन गए हैं। प्रधानमंत्री मोदी को लेकर इस तरह की बयानबाजी होने से हर बार भाजपा को ही लाभ पहुंचा है और Congress का रवैया अगर ऐसा ही रहा तो आगे का परिणाम भी नहीं बदलने वाला। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.